Samajwadi Party के मुखिया akhilesh yadav ने जातीय जनगणना को लेकर बड़ी बात कही है। akhilesh yadav ने कहा कि अगला चुनाव जाति जनगणना पर होगा। जातीय जनगणना की हमारी लड़ाई बहुत पुरानी है। मुलायम सिंह यादव, शरद यादव, लालू प्रसाद यादव ने जाति जनगणना की मांग की थी। इस समय की सरकार ने गिनती की, लेकिन आंकड़े कभी बाहर नहीं आने दिए। उन्होंने कहा, आज बिहार में जो सर्वे किया है उससे एक नई क्रांति जगी है। अब चाहे दिल्ली की सरकार हो या कहीं की, जातीय जनगणना करानी ही पड़ेगी। सपा की अंबेडकर वाहिनी बैठक में पहुंचे akhilesh yadav ने कहा, जाति जनगणना से कम से कम ये पता लगेगा कि हमारी आबादी का स्वरूप क्या है और हम कैसे उन गरीब लोगों की मदद कर सकते हैं। जातीय जनगणना के तहत अगर पॉलिसीज बनेगी तो सामाजिक न्याय की बाबा साहब की कल्पना पूरी होगी। सपा प्रमुख ने कहा, डेमोक्रेसी में कांग्रेस भी अब जाति जनगणना के पक्ष में है, जो एक चमत्कार है। उन्होंने कहा, पार्टी के लोग बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर और डॉ राम मनोहर लोहिया के विचारों को लेकर निकलेंगे। घर घर जाकर बताएंगे कि किस तरह BJP ने संविधान के सामने संकट पैदा कर दिया है। नई लोकसभा के साथ साथ BJP बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर का संविधान भी बदलने की तैयारी कर रही है। वहीं देवरिया कांड को लेकर akhilesh yadav ने कहा कि वहां पर Samajwadi Party की टीम जाएगी और दोनों पीड़ित परिवारों से मिलेगी। यूपी में गड्ढा मुक्त अभियान को लेकर कहा कि जब जब सरकार कहती है गड्ढा मुक्त, तब सिर्फ दो लोग खुश होते हैं, इंजीनियर और ठेकेदार। इससे जनता को राहत नहीं मिलती। BJP पर हमला बोलते हुए akhilesh yadav ने कहा कि एक समय आएगा जब बॉर्डर पर स्थित झील को देखने के लिए चीन का वीजा लेना पड़ेगा। Samajwadi Party ने काफी पहले सुझाव दिया था कि ग्वालियर, इटावा से लेकर लिपुलेख तक 4 लेन 6 लेन सड़क बननी चाहिए। आज चुनाव होने जा रहा है। ये मांग बहुत पुरानी थी, लेकिन आज भी सड़क नहीं बनी। चीन की सीमा पर फौजी नहीं पहुंच सकते।